नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं जो जानकारी आपके लिए लेकर आया हूं वो बहुत ही काम की और आपके लिए बहुत ही उपयोगी भी साबित होगी। दोस्तों इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए ताकि आपको इसकी पूरी नॉलेज हो सके। दोस्तों आज का टाइम है सोशल मीडिया का, जैसे कि फेसबुक, WhatsApp, ट्विटर, इंस्टाग्राम, बहुत सी चीज़ें हैं जिसके बारे में आप जानते भी होंगे। और सबसे ज़्यादा लोग जो एक्टिव रहते हैं वो रहते हैं WhatsApp के ऊपर। अगर आपको किसी की भी कुंडली निकालनी है या पूरी जानकारी किसी के बारे में कंप्लीट आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, उसके आगे पीछे या उसकी लाइफ में क्या चल रहा है, तो आप क्या करेंगे, उसके WhatsApp को ही देखते हैं और WhatsApp से ही आपको उसकी सारी जानकारी मिल जाती है। दोस्त-, दोस्तों पहले क्या होता था, देखिए WhatsApp हम इस तरह से ओपन करते हैं, ठीक है। मैंने यहाँ पर अभी WhatsApp ये ओपन कर लिया है, तो सिक्योरिटी रीज़न की वजह से मैंने यहाँ पर अपने पर्सनल जो नेम है वो हाइड किए हुए हैं। तो इस तरह से सभी WhatsApp ओपन करते हैं, सभी की चैट वो देख लेते हैं। अगर मान लीजिए आपने लॉक भी लगा रखा है, तो अगर किसी को लॉक भी पता है तो वो भी उस लॉक से खोल लेता है। जैसे कई बार हम ऐप्स लॉक लगा लेते हैं या कोई सा पैटर्न लगा लेते हैं, तो उसके बारे में भी सभी लोग जब देख लेते हैं तो उसको ओपन कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ क्या होती थी, देखिए ये तीन लाइनें जो ऊपर हैं, यहाँ पर हम सेटिंग पे जब जाते थे तो देखिए किसी का भी अगर आपको WhatsApp की सारी मैसेजेस या डिटेल पढ़नी होती है तो आप यहाँ पर उसको वेब WhatsApp वेब के थ्रू यहाँ से यहाँ पर क्लिक करके आप उसके WhatsApp को क्लोन कर सकते थे, यानी कि उसका एक WhatsApp की कॉपी आपके पास आ जाती थी। जैसे कि देखिए यहाँ पर हम क्लिक करते थे, ठीक है, यहाँ पर क्लिक करके आप किसी के भी WhatsApp को अगर स्कैन करेंगे तो उसके सारे मैसेजेस, सारे जिससे भी वो चैटिंग वगैरह जो भी बात होती है वो सब कुछ आप अपने WhatsApp पर भी देख सकते थे, अपने फ़ोन पर भी देख सकते थे। तो दोस्तों इस हिसाब से क्या होता था, आपके WhatsApp की जितनी भी डिटेल होती थी वो दूसरे लोगों के पास भी चली जाती थी और दूसरा लोग बहुत ही आराम से वो आपकी सारी चैट जो है पढ़ सकते थे। लेकिन अब हुआ क्या है, अब WhatsApp ने एक नया एक फीचर लॉन्च कर दिया है जो बहुत ही जल्दी अपडेट होने वाला है। अभी उसमें थोड़ा सा टाइम है और मैं आपके लिए इसीलिए सबसे पहले जानकारी लाने की कोशिश मैंने ये की है। तो दोस्तों अब एक नया अपडेट होने वाला है जिसमें आपको क्या मिलेगा, एक फिंगरप्रिंट का यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा। जब हम सेटिंग पर जाएंगे, सेटिंग पर जाकर जब आप अकाउंट्स पे जाएंगे यहाँ पर, और अकाउंट्स के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आता है प्राइवेसी, ठीक है। जब आप यहाँ पर प्राइवेसी पर जाया करेंगे तो देखिए अभी यहाँ पर नीचे आपको कुछ भी ऑप्शन नहीं नज़र आ रहे, जो आपके फ़ोन में अभी ऑप्शन होंगे वही आपको दिखाई देंगे। लेकिन यहाँ पर आपको नीचे एक नया ऑप्शन अब दिखाई देगा कुछ दिनों में ही, जहाँ पर लिखा होगा फिंगरप्रिंट आपको ऑन करने के लिए एक ऑप्शन दिया गया होगा। वो फिंगरप्रिंट जब आप ऑन कर लेंगे तो उससे क्या होगा, जब भी WhatsApp आप ओपन करेंगे तो चाहे आप कोई सा भी लॉक लगा लीजिए, किसी के पास भी आपके लॉक की डिटेल हो, पैटर्न हो, कुछ भी पता हो, लेकिन जब तक आपका फिंगरप्रिंट्स यहाँ पर वो नहीं डालेंगे जब तक आपका WhatsApp ओपन नहीं होगा।
और जैसे क्लोन बनाने की बात मैंने आपको बताई थी कि WhatsApp की कॉपी लोग बना लेते हैं और अपने फ़ोन पर भी आपके मैसेज देख सकते हैं, तो वो भी अब नहीं कर पाएंगे, क्योंकि यहाँ पर जब तक आपके WhatsApp के Fingerprints, पहले तो सिर्फ स्कैन करने से ही वो कॉपी हो जाती थी, WhatsApp क्लोन हो जाता था, लेकिन अब जब तक Fingerprints नहीं लगेंगे तब तक आपके WhatsApp को भी कॉपी नहीं किया जाएगा। तो कुल मिलाकर क्या कह सकते हैं हम कि बहुत ही अच्छा एक फीचर WhatsApp ने आपकी सिक्योरिटी को मद्देनज़र रखते हुए ये लॉन्च किया है और बहुत ही जल्दी सभी के फ़ोन में ये उपलब्ध हो जाएगा। जब आप इसको अपडेट करेंगे कुछ टाइम बाद तो सभी के फ़ोन में ये आ जाएगा। अभी ये फ़िलहाल अभी इसको चेकिंग की जा रही है और चेकिंग मोड पर ही अभी ये चल रहा है। तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छा एक फीचर WhatsApp लेकर आया और इसकी जानकारी मैं आपके लिए लेकर आया। तो आपको ये जानकारी कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहें। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।